जैसे किशना बच्चों, आज बच्चों हम लोग एक विशेश प्रकार का मोशन स्टडी करने जा रहे हैं, जिसे हम लोग कंस्टेंड मोशन के नाम से जनते हैं, कंस्टेंड मोशन दो तरह के कंस्टेंड होता है, कि स्टिंग कंस्टेंड होता है, और एक वेज़ी कंस्टेंड होता है, इस टिंग कंस्टेंड होता है, रसी से जुड़ावा कंस्टेंड मोशन होता है, और वेज़ी कंस्टेंड जो होता है, उसमें हम जो वेजेज होते हैं, जो blocks होते हैं उनसे जुड़ेवे constraint की बात करते हैं तो पहले हम आपको string constraint सिखाने जा रहे है string constraint क्या होता है यह सिखाने जा रहे constraint का मतलब यह होता है constraint को physically अगर आप समझना चाहें तो constraint का मतलब यह होता है कि हम किसी चीज को किसी खास तरह से चलने के लिए मजबूर करने बाद एक पर्टिकुलर तरीके से चलने के लिए अगर मजबूर कर दिया जाए रसी से बांद के ब्लॉक से बांद के या किसी नाली के अंदर डाल के या किसी ग्रूव के अंदर डाल के किसी खास तरह से चलने के लिए अगर हम उसे मजबूर कर दें तो हम उसे constraint कहते हैं जैसे constraint का मतलब है आपको समझाओ जैसे हमारे घरों में drainage system होता है हम लोग घरों में पानी का इस्तेमाल करते है वो पानी हमारे घर के बगल में एक छोटी नाली होती है उसमें जाता है फिर उससे जुड़ा एक बड़ी नाले में जाता है तो constraint का मतलब यही होता है कि हम उसको एक विशेस प्रकार से चलाएं, जो object है, उसको एक विशेस प्रकार से चलाएं, तो जब हम रसी से किसी चीज को बान देते हैं, तो जब हम किसी चीज को रसी से बान देते हैं, तो रसी की जो geometry होती है, उस geometry के हिसाब से चीजे move करना शु Newton's law से माल लिजे हैं में तीन equation मिले और variable चार है तो एक जो extra equation होता है उसको हम constraint की मदद से निकालते हैं अलग-अलग जो variables हैं उनके acceleration में relation जो है वो हम constraint की मदद से निकालते हैं तो constraint motion दो type की होते हैं एक string constraint और एक wedge constraint तो हम पहले string constraint पढ़ने जा रहे हैं string constraint string constraint हिंदी में इसका नाम बड़ा अच्छा ना हम है हिंदी में हिंदी में इसको कहते हैं बाधित गती बाधा पल जाना एक खास तरह से चलाना उसको ऐसे जा रहा है रस्ते में कोई दिवार आगी तो उसको इस तरह से जाना पड़े हैं तो एक constraint हो गया एक उसके सामने जैसे आइटी की ते अरी वाला constraint नहीं होता आप जैसे पराने जमाने में आदिवासी जैसे जंगलों में रहते थे तो आप इत्ती सुभर उड़ते नहीं सुभर करना फिर बढ़ाई करना फिर क्लास अटेंड करना फिर उसके बाद जो है टूशन करना या कोचिंग करना स्कूल तरह तरह के constraint हैं आपके लाइफ में न तो वो constraints है कि आपको in set of constraints के अंदर ही काम करना है एकदम फ्री होते हैं तो यह सब पढ़ाई उड़ा है इस तरह का मालनों नहीं होता पुरा ना दसजार साल पहले अगर आप जनम लेते तो इस तरह के constraints आपके सामने नहीं थे लेकिन modern civilization ने तरह तरह के constraint डाल दिया आपके सामने constraint का मतलब यह होता है कि हम उसको एक खास तरह से चलने के लिए मजबूर कर देते हैं तो string constraint का statement जो है वो बहुत simple सा है statement बहुत simple सा है application बहुत सारे है statement यह है कि अगर string in extensible है रसी अगर खिचती नहीं है तो रसी की लंबाई constant रहत बस इत्ता से इसका statement है लेकिन application बहुत सारे है इसके string का statement का मैं statement लिखता हूँ the string the length of the string the length of the string remains same the length of the string remains same provided the string is inextensible the length of the string remains same provided the string is inextensible रसी की लंबाई same रहती है अगर रसी inextensible है रसी के अंदर अगर खेचाओ नहीं हो पता है तो रसी की लंबाई हमेशा same रहती है अब इसका benefit क्या होता है हम लोग इस constraint motions को यूज करके तरह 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 के जो पार्टिकल से उनके acceleration में relation निकालते हैं जैसे एक सिंपल सा example आपको बताऊ नहीं चीक है constraint का use आप already कर चुके हो कई जगह बें कर चुके हो लेकिन आपको पता नहीं था कि आपने constraint का use किया है जैसे एक example लीजिए suppose करिए ये एक block है A इसका acceleration A1 अगर नीचे की तरफ होगा और इसका A2 होगा तो बहुत पहले ही आप ये बता चुके हो कि A1 is equal to A2 होता है किसी से पूछ ले चोटे बच्चे से पूछ ले वो भी पता देगा इतना देखने से feel आ जा रही है देखने से feel या आ रही है कि अगर ये एक मीटर नीचे जाएगा, तो रसी की लंबाई फिक्स है, तो अगर ये एक मीटर नीचे जाएगा, तो ये एक मीटर उपर चला जाएगा, तो अगर ये जितना नीचे जा रहा है, उतना ये उपर चला जा रहा है, तो A1 और A2 दोनों बराबर हो जाएगे, तो उस कंडिशन में यह हमने दोनों का एक्सेलेशन सेंगे लिया था अगर आप याद करें तो इसका एक्सेलेशन निकल भाया भी था नो मैंने M2-M1 upon M2 plus M1 into G और टेंशन जो आएगा twice of M1 M2 G upon M1 plus M2 तो इस तरह से यह इसका एक्सेलेशन आजाएगा तो इन दोनों का एक्सेलेशन बराबर ही या जैसे आपने वेज़ में देखा था वेज़ के अंदर आपने यह देखा था एक ब्लॉक था यह दूसरा ब्लॉक था इस पर फोर्स लगाके मैं चला रहा था तो इन दोनों का एक्सेलेशन आपने सेम लिया था ह notion नीया कि आ गे बढ़ेगा उतना इसको भी आगा बढने पड़ेगा क्यूंकि इन कि नीया पूरेय नहीं पड़़एतों स्वाइज हम लोग के इंशन हेे साथा हम लोग constraint का इस्तेमाल, constraint को use करते हैं और उसका acceleration का relation निकालते हैं, ठीक है? अब उसके बाद, इस में पर तोड़ा आगे बढ़ते हैं, और आगे बढ़कर करके, हम लोग constraint relation को कैसे use करते हैं तो यह जो कैसे अलग-अलग particle के acceleration बें relation निकालता हैं, यह मैं आपको सिखाने जारा हूँ, एक मैं question नूँगा, और उस question में कई तरह से मैं आपको उस question को solve करा हूँ गा, जैसे माल लीजिए, एक मैं example ले रहा हूँ आपके सामने, ठीक है, यह जो example है, हो क्या है, देखिए, इह यह B है और A का acceleration मेंने Small A मान लिया और B का acceleration मेने Small B मान लिया, तो Small A और Small B में relation निकालना है, इन दोनों के acceleration में relation क्लाना है, तो इनके acceleration में relation निकालने के कैं सारे methods हैं, पहला जो method है, उसको हम लोग कय तो Inspection method, Inspection, वो क्या होता है? इसको देखेगा थरा? देखेगा और इसको समझने का प्रयास कीजिएगा. इंस्पेक्शन मेथड क्या होता है? inspection में थर्ण में हम लोग चीजों को देखते हैं inspect करते हैं और inspect करके और फिर हम बताते हैं कि acceleration में क्या relation होगा जैसे इसी question के अंदर इसी same question में मैं यह माल लेता हूँ कि यह pulley जैसे यह block नीचे आ रहा है यह उपर जा रहा है तो यह pulley एक मीटर उपर चलेगी यह उपर गी तो देखो धाल से अगर आप inspection method में क्या होता है सिर्फ देख की बताना होता है उसके अंदर को यह ऐसा official method है कि हम को calculation करेंगे हम देखेंगे और देख के बता देंगे तो अगर में मानता हूँकि यह पुली एक मीटर ऊपर चलेगीальная तो एक मीटर रस्ती यहां से खाली हो जाएगी अब यह दो मीटर जो रस्ती खाली होई है वो इस तरफ ही तो भड़ेगी तो अगर ये एक मीटर उपर जाएगा तो फिर इसको दो मीटर नीचे आना पड़ेगा और अगर इसको दो मीटर नीचे आना पड़ेगा तो अब अगर इसका एक्सेलेशन वन होगा इसकी वेलासिटी वन होगी तो इसकी टू आ जाएगी इसका acceleration 1 होगा तो इसका 2 आजाएगा तो यहां से हम रिसा कह सकते हैं कि B जो है 2A के बराबर है inspection method से सीधे देखे यह method उन बच्चों के लिए होता है जो target के बच्चे होते हैं target का मतलब जिन्होंने एक बार कर रखा है दूसरी बार कर रहा है पहली बार inspection method से बहुत आसानी से चीज़े दिखाई नहीं पड़ते हैं अगर आप देख लो तो बहुत अच्छा है लेकिन यह method यूजली उन बच्चों के लिए जादा यूजल होता है या तो बहुत ही जादा अच्छे जैसे बच्चे हो एक मीटर नीचे लगाए देख मीटर यहां लंबाई कम हो गई एक यहां कम हो गई तो अब यह जो लंबाई है यह दो मीटर कम हो जाएगी ठीक है तो बी की वैली जो है वो टूए के बराबर हो जाएगी यह inspection method हो जाएगा inspect कर के हम पता लगाते हैं यह हमेर क्या हो गई दूसरा इसके अंदर जो method आता है उस method के अंदर हम लोग क्या करते हैं जो second method है को मैं आपको सिखाने जा रहा हूँ उसके अंदर हम लोग लंबाईयां assume करते हैं किसी given point से distances को assume करते हैं और assume करके फिर हम उसको solve करते हैं तो जैसे यह देखें आप तो A और B का relation निकालना है एक method तो inspection method आपको सिखाई दिया मैंने कि देखें और देख करके पता लगाएं कि कौन सा उनमें आपस में क्या relation है दूसरा जो method है वो मैं आपको सिखाने जा रहा हूँ इसमें हम क्या करते हैं कि जो masses चल रहे हैं दूसरा वाला जो method है उतना useful method नहीं है लेकिन फिर भी method तो सारे सीखने है तो इस method में हम क्या करते हैं कि जो भी masses move कर रहे हैं जैसे यह polypully move कर रहे हैं तो इसकी किसी fixed point से distance मैंने L1 मान ली और जो दूसरा वाला है इसकी किसी fixed point से distance मैंने L2 मान ली पहले वाले की L1 मान ली दूसरे वाले की L2 मान ली और रसी की total length जो हो इस तरह की जो सवाल हैं दो block हो तीन block हो पांच block हो उससे मतलब नहीं हैं जो भी moving masses है उनके किसी fixed point से distance मान लेते हैं L1, L2, L3, L4, L5, L6 मान लेते हैं और उन distances के term में उसकी total लंबाई को लिखते हैं जो रसी है उसकी total length को उन जो distances हमने assume की हैं उसके terms में लिखते हैं तो जैसे मान लीजे ये L1 है ये L1 है तो अब अगर मैं इस रसी की total लंबाई को लिखता हूँ तो ये हो जाएगा L1 प्लस ये वाली लंबाई भी L1 होगी इसके अंदर कोई constant है ये लंबाई कोई constant है तो मैं इसको मान लो C मान लेता हूँ C1 ये total L1 था इस दूरी को मैंने C1 मान लिया प्लस ये वाली जो लंबाई है इसको मैंने L2 मान रखा है ये रसी की total लंबाई है ठीक है टोटल लेंथ है रसी की constant relation ये कहता कि total लंबाई हमेशा constant रहेगी तो अगर मैं इसको differentiate करूँ तो जैसे 2L1 प्लस L2 is equal to capital L plus C1 capital L भी constant है C1 भी constant है अगर मैं इसको differentiate करता हूँ तो ये जाएगा 2 times इस पुरे को differentiate करूँ में तो 2 times differentiation of L1 over dt plus differentiation of L2 over dt ये 0 के बराबर हो जाएगा अगर मैं इसको differentiate करूँगा L1 का differentiation जो है L1 का जो भी differentiation है वो V1 होगा ठीक है और L2 का differentiation मतब L1 जो जो है basically इस पुली की distance है तो जो पुली की velocity होगी position का differentiation velocity होता है तो इसकी velocity को मैं V1 लिखतेता होती होजाएगा 2 times V1 plus VB is equal to 0 क्योंकि L और C1 को constant थे उसका differentiation जीड़ोगा एक बार और मैं differentiate कर दूँ तो V1 का velocity का differentiation acceleration होगा तो 2 times acceleration of A plus acceleration of B is equal to 0 हाँ यह हो जाएगा अब इसके अंदर जैसे L1 की value क्या हो रही थी L1 की value यह उपर जा रहा था तो L1 घट रहा था अगर घट रहा था तो जो चीज घटती उसका differentiation negative आता था यह माइनस आएगा यहां भी माइनस आएगा तो यहां पर आजाएगा acceleration of B is equal to 2 times acceleration of A B का acceleration बने B माना था और A का ही माना था तो B is equal to 2 आ गया यह एक दूसरा तरीका हो गया second method है second method में फिर से explain करना हो इस method में जैसे 2, 3, 4 जितने भी block है सबकी किसी fixed point से distances assume कर लेते हैं फिर वो जो distances हमने assume करी थी उनके terms में रसी की total length को लिखते हैं फिर उसके बाद उसको differentiate करते हैं रसी की total length constant है तो उसका differentiation 0 आ जाएगा और बाकी जो masses की distance हमने मानी थी उसका differentiation velocity हो जाएगी चुकि यहाँ पर L1 घट रहा है तो L1 अगर घट रहा है तो उसका differentiation negative आएगा तो हमने minus 2 भी यह कर दूँगा plus VB is equal to 0 solve करेंगे तो B का acceleration एक है acceleration का double आ गया 2 times A के बराबर हो गया यह जो है दूसरा बादा method हो गया जिसमें हम constraint का use करते हैं रसी की लंबाई fix है उस बात का इस्तेमान करते है तीसरा इसके अंदर method आता है थर्ड एक method आता है इसे हम लोग work method कहते हैं virtual work method भी कहते हैं work method भी कहते हैं सबसे जो useful method है इस तरह के सवालों में work method या virtual work method हम कुछ भी बोल सकते हैं अलग-अलग नामों से जानते हैं सबसे useful method यह है यह method जो होता है वो यह method कहता है इसका जो proof होगा जो work for energy पढ़ाऊंगा तब वहाँ पर आएगा proof लेकिन इस method बड़ा सिंपल है कि किसी भी system के अंदर मालो N masses है N masses है रसीयों से बढ़े हुए स्टिंग से बढ़े हुए तो T1.V1 plus T2.V2 plus T3.V3 and so on is equal to 0 यह रगा T1.V1 plus T2.V2 plus T3.V3 is equal to 0 अब इन सबका जो जोड है वो 0 के बराबर है इन सबका जोड अगर 0 के बराबर है इसका मतलब यह है कि इन सबका dot product है यह यहाँ पर आपको समझना है कि T1.V1 plus T2 dot जैसे मालनों पहले block पे जो रसी है पहले block पे दो तीन रसी लगी सब मिलाज उला के पहले block पे टेंशन जो आ रहा है net टेंशन आ रहा है T1 और पहले block की velocity भी बन है तो T1.V1 दोसरो block पे net टेंशन T2 लग रहा है net जो भी होगा हो इदर उदर उपर नीचे यहाँ महां से कुल मिलाज उला के जितना भी टेंशन लग रहा है T2 T2.V2 plus T3.T3 is equal to 0 और अगर हम इसी को symbolic form में लखना चाहें तो sigma T1.V1 is equal to 0 यह work method है और इसकी मदद से हम बढ़ी आसानी से velocities और acceleration में इन सब में relation निकाल सकते हैं इस work method की को यूज करते हो बढ़ी आसानी से बहुत ही बढ़िया तरीके से हम लोग निकाल सकते हैं कैसे निकाल सकते हैं जड़ा देखिए यह वाला देखें इस वाले ब्लॉक को देखें अगर मैं इस रसी का टेंशन T माल देता हूँ इसका टेंशन T है यहाँ भी टेंशन T होगा यहाँ भी टेंशन T होगा और इस जगह पर जो टेंशन आएगा यह टूटी आजाएगा इस जगह पर टेंशन टूटी आजाएगा अब इस वाले ब्लॉक पर अगर हम देखें तो इस ब्लॉक पर जो टेंशन लग रहा है वो 2T लग रहा है और block की velocity भी उपर की तरफी है तो tension और velocity दोनों का direction सेम है तो अगर मैं इसके लगा हूँगा तो दो block है न तो मैं सबसे पहले लिखता हूँ है T1.V1 प्लस T2.V2 T1.V1 प्लस T2.V2 is equal to 0 अब अगर मैं इस वाले block के लिए करता हूँ इस वाले block के लिए तो इस पर tension लग रहा है 2T मैं इसको ऐसे लिखूँगा पहले तुड़ा सिंवाली फॉर्म में T1.V1 प्लस T2.V2 VB is equal to 0 T1.V1 प्लस T2.V1 अब इस पर जो एपर जो tension लग रहा है वो 2T लग रहा है और A की velocity में ने भी यह माल ली तो A पर tension 2T तो 2T into VA into cos 0 dot product याद करो A dot V होता था A B cos theta यहाँ पर देखो tension भी उपर ही लग रहा है इस पर और velocity भी उपर ही है उपर ही जा रहा है ना दिखा रखा है question में तो 2T into VA cos 0 प्लस इस वाले पर जो tension है इस वाले पर जो tension है वो तो उपर की तरफ है लेकिन velocity नीचे की तरफ है जो जाएगा T into VB cos of 180 अगर opposite direction के vectors है तो dot product negative आता है cos 180 minus 1 हो जाएगा अब मैं इसको solve करूँगा cos 0 1 हो गया 2VA minus VB is equal to 0 तो 2VA minus VB is equal to 0 तो solve करेंगे solve करेंगे तो VB जो आएगा इसके पर हो जाएगा 2VA बी की जो velocity आजाएगी वो A की velocity के डबल आजाएगी velocity of B is 2 times the velocity of A तो देखें यहाँ पर भी आप देखें तो वही तो आ रहा है B की velocity A की velocity के डबल आजाएगी एक बार और डिफ्रेंशेट कर देगे तो A का जो acceleration है वो sorry B का acceleration A के acceleration का डबल आजाएगा B के acceleration को मैंने B बूला था और A के acceleration को मैंने A बूला था ठीक है तो B की value जो होगी वो 2A के बराप रुचाएगी तो यह भी एक method होगा और सबसे useful method यहेंगे IIT में जो सवाल जितने भी आस तक आएवे नीट में जितने भी आएगे हर सवाल में यह method applicable हो जाता है ठीक है कादरेयर कभी कोई होगा angle theta दे दिया हो उसमें भी लग जाएगा थोड़ा सब परशानी आती है यह सबसे अच्छा method होता है constraint method का जिसकी मदद से हम लोग dot product scheme को use करते हुए acceleration का relation निकाल पाते है बच्चों बहुत सारे ऐसे relation आते हैं जहां पर हमें क्या करना होता है कि pulley भी चल रही होती है अगर pulley रुकी होई तो कोई tension नहीं है लेकिन pulley भी चल रही होती है और उस case में भी हमें acceleration को relate करना होता है pulley के acceleration और block के acceleration को relate करना होता है अगर रुकी होई यह तो के tension नहीं है लेकिन अगर pulley चल रही है तब A1, A2 और AP में यह pulley का acceleration इसको मैं AP बोलना हूँ तो A1, A2, AP में क्या relation होता है यह मैं आपको बताने जा रहा हूँ जैसे माल लिजिए कि यह block A1 से नीचे आ रहा है यह A2 से नीचे आ रहा है और pulley के acceleration AP के पराबर है तो इसके respect में अगर माल लो कि यह जो pulley है इस पे मैंने अपना observer बठा दिया जान बूच कि मैंने इसका smiling face मना है तो अगर मैंने इसके अपना observer बठा दिया तो pulley के respect में इसका जो acceleration होगा अगर pulley के respect में देखा जाए तो pulley रुख जाएगी और इसका acceleration होजाएगा A1 माइनस AP और pulley के respect में इसका जो acceleration होगा वो होजाएगा A2 माइनस AP pulley के respect में इसका acceleration होगा A1 माइनस AP और इसका एक्सेलेशन होगा a2-ap और ये दोनों इक्वल न अपोजिट होगी क्योंकि अगर पुली रुकी हुई है तो अगर ये नीचे जा रहा होगा तो पिर इसको उपर जाना पड़ेगा न पुली तो रुकी हुई है नहीं तो रस्ती तूट जाएगी तो अब पुली के रिस्पेक्ट में देखते हैं तो पुली रुक जाती है तो इसके रिस्पेक्ट में इसका एक्सेलेशन a1-ap इसका a2-ap a1-ap is equal to minus of a2-ap अब इन दोनों को एड़ कर देते हैं a1-ap जो आएगा वो किसके बराबर जाएगा a1-a2 upon 2 तो पुली का जो एक्सेलेशन होगा वो इन दोनों के एक्सेलेशन के जोड का आधा हो जाएगा हमेशा ध्यान रखें कि अगर पुली चल रही है तब पुली का एक्सेलेशन दोनों के जोड का आधा होगा नहीं चल रही तब भी होगा कैसे अगर नहीं चल लिए तो AP 0 होगा, AP 0 होगा, यह 0 कर देंगे, तो A1 बराबर माइनस A2 आजाएगा, A1 बराबर माइनस A2 का मतलब है, अगर पुली रुकी हुई है, तो एक नीचे जाएगा, एक उपर जाएगा, तो पुली का जो भी एक्सेलेशन होता है, वो इन दोनों के एक्सेलेशन के एवरेज के बराबर होता है, अब ही जो constraint relation मैंने आपको सिखा है, कई तरह से मैंने आपको बताया, अब इनको हम use करना आपको सिखा है, जो मैं आपको कुछ situation दूँगा, जहां बराब दो ब्लॉक् इंचन या उनका एक्सेलेशन वो नहीं, हम बस relation पता लगाना चाहरे है, तो दो ब्लॉक्स के एक्सेलेशन को किस तरह से हम भुगने लीट कर सकते हैं, वो relation सिखाने जा रहा हूं है, जैसे माल लीजे, कुछ इस तरह से है, यह ब्लॉक मान लिया A है, यह ब्लॉक B है, और इसका एक्सेलेशन में ने स्माल A इधर मान लिया, इसका स्माल B इधर मान लिया, तो अभी इसके अंदर जो question आ रहा है, वो question यह आ रहा है, find relation between small A and small B, small A और small B के एक्सेलेशन में relation बताना है, ठीक है, find relation between small A and small B, अब अगर मैं small A और small B के बीच relation निकालना है, तो मैं आपको एक मिनट का समय दे रहा हूँ, आप इसको करेंगे, और फिर मेरा solution देखने के, तो देखें, relation निकालना है, तो मैं भाई करूँगा, दो block है अपने पास A और B, तो मैं यह लिखूँगा, T1.VA, या TA.VA प्लस TB.VB is equal to 0, ठीक है, TA.VA plus TB.VB is equal to 0, अब TA, जो है, जैसे इसका tension vanity माना, इसका T होगा, तो इसका कित्त हो जाएगा 2T, तो TH होगा, TA, इसमें सबसे पहले, अगर इसका tension TA, इसका T है, तो इस वाले का 2T हो जाएगा, तो A का tension 2T हो जाएगा, और ध्यान से देखें, तो ये नीचे की तरफ आता, वो मान रहे हैं, तो tension उपर की तरफ है, वेलासिटी नीचे की तरफ है, तो dot product negative हो जाएगा, तो ये minus लगा देता हूँ है, यहाँ पर, minus VA, प्लस इसका tension आगे की तरफ है, और velocity भी आगे की तरफ है, तो जैसे tension आगे की तरफ होगा, वेलासिटी आगे की तरफ होगा, तो ये कितना हो जाएगा, T dot VB, ठीक है, और ये positive आएगा, 0 की बराबर हो गया, तो यहाँ से solve करेंगे, तो VB जो आएगा, वो 2VA जाएगा, B की विलासिटी, A की विलासिटी की डबल, एक बर differentiate कर देंगे, तो AB जो आएगा, AB, यहाँ जाएगा, 2AA, और AB, B का जो acceleration है, वो हमें पता लगाना है, तो B का हमने B मान रखा था, और A का A मान रखा था, 2TA हो जाएगा, तो B की वेलू 2 यहाँ जाएगा, यहाँ जिसका tension double है, उसकी velocity या acceleration आदा होगा, इसका tension double था न, ठीक है, तो इसका acceleration जो आदा हो जाएगा, तो इस तरह से अब लोग acceleration का relation, अलग-अलग situation में निकाल सकते हैं, एक और सवाल बच्चों, देखिए, constant motion को कैसे भी यूज करते हैं, इसको करने क हिसाब से, सवाल मैं आपको कराने जा रहा हूँ, जैसे suppose करिए कि यह एक block है, और यह एक दूसरा block है, यह एक और बुली है, और यह रसी आकर अल्टिमेटली दिवार से बद गई, यह जो रसी है, यह अल्टिमेटली आकर के दिवार से बद गई है, और हम कुछ force लगा के इसको खीच रहे हैं, और इसका Mediterranean, इसका नाम A रख दिया है और यह वाला जो ब्लॉक है वो A एक्सेलेशन से जा रहा है यह वला B से जा रहा है तो A और B में जो रिलेशन है वो आपको पता लगाना है ठीक है अब तुरह ध्यान से देखें तो अगर इस रस्ती का टेंचन में T मान लूँ तो इसका भी T आएगा यह इधर खीचरा होगा और इसका आजाएगा 2T उसी तरह से इसका भी 2T आजाएगा और इसका जो आएगा वो भी 2T आजाएगा ठीक है अब उसके बार यह वाला जो ब्ल और इसके दोनों के लिए मिलाके यह 0 के बराबर होगा तो अब देखो इसके उपर जो टेंचन लग रहा है इसके उपर इधर लग रहा है 40 और एक्सेलेशन इधर है दोनों opposite direction में है तो dot product negative हो जाएगा तो मैं इसके लिए लिखूंगा minus 40 और A block है तो इसकी velocity को मैं भी यह बनते ना हो तो यह 0 के बराबर हो जाएगा ठीक है अब मैं इसको solve करूंगा तो T से T चला जाएगा और VB जो आएगा VB यह 4VA के बराबर हो जाएगा B की जो velocity होगी वह एक ही velocity के 4 अधिक वेलासिटी हो जाएगा तो इस तरह से हम दोगा एक्सेलेशन पर रिलेट कर सकते हैं, और देखो, और रिलेशन बढ़ी है, निकाल के सिखाता हूँ है आपको, ठीक है, एक रिलेशन ये है, ये ब्लॉक है, ये इस तरह का है, इसका नाम A है, इसका नाम B है, सबोस करो, ये A एक्सेलेशन से नीचे आ रहा है और ये B से उपर जा रहा है, एक A से नीचे आ रहा है, एक B से उपर जा रहा है, तो आपको A और B के एक्सेलेशन में रिलेशन निकलना है, A और B के एक्सेलेशन में क्या रिलेशन होगा, तो find relation between A and B, find relation between A and B, A और B के एक्सेलेशन में रिलेशन, ठीक है, ये निकलना है, तो जिससे ये A जो है, वो A एक्सेलेशन से नीचे आ रहा है, B जो है, वो B एक्सेलेशन से उपर जा रहा है, अब फिर से होगे, tension वाला जो method है, best method है, मैं माल लेता हूँ कि इसका tension T हो गया, इसका भी T होगा, ये T, ये T, तो ये 2T हो जाएगा, ये 2T हो जाएगा, ये 2T, ये 2T, तो ये हो जाएगा 4T, ये 4T हो जाएगा, तो फिर य ये नीचे वाला ब्लॉक है, इस पर यहां से T लग रहा है, यहां से 2T, यहां से 4T, तो 4 प्लस 2 प्लस 1, तो ये हो जाएगा 7T, ये हो जाएगा 7T, और इसका acceleration उपर की तरफ है, तो इंटु B, एक उपर की तरफ है तो positive आएगा, इस पर T उपर की तरफ है, ए नीचे की तरफ है, तो minus T into A, ये 0 के बराबर हो जाएगा, हम इसको solve करेंगे, तो solve करने पर A की जो value आएगी, that will be equal to 2B, sorry, A is equal to 7B, ये हो जाएगा, इसका relation, मतलब वही है, sigma Ti dot Vi is equal to 0, ये सबसे बढ़िया त तरिका है, tension और velocity के dot product का जो जोड आता है, वो हमेशा 0 आता है, तो जैसे इसके उपर 70 लग रहा था और इसकी velocity भी उपर की तरफ ही तो 17 to B, इस पर T उपर की तरफ लग रहा है, acceleration नीचे की तरफ तो minus T into A is equal to 0, तो A की जो value आएगी, वो 7B के बराबर जाएगी, तो acceleration will be equal to 7 तो इस तरह से अलग-अलग situation में हम लोग अलग-अलग blocks के acceleration को relate कर सकते हैं